हर घर नल का जल योजना भले ही ग्रामीणों की प्यास नहीं बुझा पा रही हो, लेकिन सरकार इस योजना से पैसे कमाने की तरकीब निकाल रही है। बिहार में जितनी भी योजना आती है, उसमें से सत्तर फीसदी से ज़्यादा योजना बस फाइलों में ही रह जाती है। अब आप हर घर नल का जल योजना को ही देख लीजिए। कहीं पाइपलाइन डैमेज है तो कहीं नल की टोटी टूटी हुई है, लेकिन सरकार को इससे क्या मतलब? सरकार का काम तो बस इतना है कि वो योजना लाएगी और अपने फाइलों में उसे मेंटेन करेगी। इतनी फ्लॉप योजना के बावजूद सरकार को अब इस योजना से पैसे भी कमाने हैं। जी हाँ, अब सरकार पानी पर टैक्स लगाएगी। प्रॉपर्टी टैक्स के साथ साथ हर हाउस होल्डर को चार सौ अस्सी रुपये से लेकर अठारह सौ रुपये सालाना शुल्क देना होगा। इतनी महंगाई के बीच अब आम लोगों को पानी पीने तक की आफत हो गई है। अब क्या है पूरा मामला, किन लोगों को कितना टैक्स देना होगा, हम आपको बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। अब बिहार में प्रॉपर्टी टैक्स के साथ साथ पानी टैक्स की वसूली की जाएगी। हालांकि अभी जहां पानी का कनेक्शन नहीं पहुंच पाया है उन लोगों को टैक्स नहीं देना पड़ेगा और वहां अभी राहत है। इसको लेकर सभी वार्डों में नल का जल योजना के कनेक्शन के डेटाबेस तैयार की जा रही है। डेटा तैयार करने में किसी तरह की चूक या कमी ना हो, इसको लेकर जिलाधिकारी ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी और सभी प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी को टास्क दिया है। पानी शुल्क के लिए विभाग ने घरेलू व्यवसाय, सरकारी कार्यालय और उद्योग के लिए अन्य टैक्स निर्धारित किया है। व्यावसायिक लोगों से मीटर के माध्यम से पानी शुल्क की वसूली की जाएगी। वहीं हाउस होल्ड के लिए टैक्स का निर्धारण कर लिया गया है। मंगलवार को नगर विकास और आवास विभाग ने मुजफ्फरपुर के नगर आयुक्त के साथ सूबे समेत निगम प्रशासन को पत्र जारी करते हुए पानी का शुल्क वसूलने का निर्देश दिया है। हालांकि पानी शुल्क नहीं लेने पर सरकार काफी नाराज है। चुनावी आहट के बीच पहले ट्रेड लाइसेंस, यूजर लाइसेंस और अब तीसरा पानी शुल्क वसूलने की खबर से पार्षदों की परेशानी बढ़ गई है। पानी के लिए निर्धारित मासिक शुल्क का भुगतान अगर किसी उपभोक्ता परिवार नहीं करते हैं तो उसके लिए उन्हें सबसे पहले नोटिस दिया जाएगा। सरकारी निर्देश के मुताबिक मुख्यमंत्री NalJalYojna के तहत अगर कोई उपभोक्ता पानी का दुरुपयोग करते पकड़ा जाएगा तो उस पर दंड का भी प्रावधान रखा गया है और इसकी कार्रवाई ग्राम पंचायत को सौंपी गई है। अगर उपभोक्ता पहली बार पकड़ा गया तो उसे डेढ़ सौ रुपये जुर्माना देने होंगे। अगर दूसरी बार पकड़ा जाता है तो उसे चार सौ रुपये देने होंगे और अगर तीसरी बार पकड़े जाने पर पाँच हजार रुपये का दंड देना होगा। और अगर एक बार कनेक्शन काट दिया गया और उपभोक्ता दूसरी बार कनेक्शन लेना चाहते हैं तो कनेक्शन दूसरी बार लेने के लिए एक हजार रुपये का शुल्क देना होगा। और समय सीमा तक प्रॉपर्टी टैक्स के साथ साथ पानी का शुल्क नहीं देने पर डेढ़ प्रतिशत ब्याज भी देना होगा। वैसा परिवार जो एक हजार का प्रॉपर्टी टैक्स देता है उसे चार सौ अस्सी रुपये वार्षिक पानी शुल्क देना होगा, यानी कि चालीस रुपये प्रति माह। एक हजार से दो हजार प्रॉपर्टी शुल्क देने वाले परिवार को सात सौ अस्सी रुपये वार्षिक शुल्क पानी के लिए देना होगा, यानी कि पैंसठ रुपये प्रति माह। दो हजार से तीन हजार रुपये प्रॉपर्टी शुल्क देने वाले परिवार को चौदह सौ चालीस रुपये वार्षिक शुल्क पानी के लिए देने होंगे और तीन हजार से ऊपर के शुल्क देने वालों को अठारह सौ रुपये का शुल्क देना होगा। सरकार के अनुसार पानी का शुल्क लेना बेहद जरूरी है, क्योंकि तकरीबन बीस करोड़ रुपए की बिजली खपत हो रही है, जिससे पानी का शुल्क लेने से बिजली की खपत की वसूली हो जाएगी। अब क्या सरकार के इस पहल के बारे में आप क्या सोचते हैं? क्या इस महंगाई में जहां पेट्रोल डीजल तो महंगा है ही, वहां पानी पीने में भी लोगों को आफत आ सकती है? आप क्या सोचते हैं, हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।